दोस्तों, चाइना ने अपने ही पैरों पर ऐसी कुल्हाड़ी मारी है जो अब चाइना को बहुत ही ज़्यादा भारी पड़ने वाली है और चाइना की इस बेवकूफ़ी की वजह से अब चाइना पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज हो चुका है और इस बेवकूफ़ी की वजह से अब चाइना को बिलियंस ऑफ़ डॉलर का भी चूना लग चुका है। दरअसल पूरा मामला कुछ इस प्रकार है कि 4 मार्च को ही हमने आपको बताया था कि चाइना की तरफ़ से यह दावा किया गया है कि हमने एक सिमुलेशन के दौरान भारत के 17 रफाल फाइटर जेट को मार गिराया है। सिमुलेशन एक प्रकार का वीडियो गेम होता है और चाइना ने इसी वीडियो गेम में ही भारत के 17 रफाल फाइटर जेट को मारने का दावा किया है। लेकिन चाइना के इस दावे को लेकर अब कुछ एविएशन एक्सपर्ट्स की तरफ़ से इस बात की जाँच की गई है कि क्या चाइना वाकई में ही सच बोल रहा है या फिर चाइना फेक प्रोपेगेंडा फैलाने की कोशिश कर रहा है। और इस जाँच के दौरान एक्सपर्ट्स ने यह बताया है कि जो चाइना का ये J20 फाइटर जेट है, ये रफाल फाइटर जेट का मुकाबला कभी भी नहीं कर सकता है। इस बात के पीछे कारण यह बताया गया है कि जो इस समय रफाल फाइटर जेट के अंदर रेडार लगा हुआ है, वो इतना ज़्यादा शक्तिशाली रेडार है कि इस रेडार की मदद से चाइना के J20 फाइटर जेट को तो क्या अमेरिका के F thirty five फाइटर जेट को भी ये रेडार पकड़ने का दम रखता है। और एक फ्रेंडली एक्सरसाइज के दौरान हम पहले भी देख चुके हैं कि रफाल फाइटर जेट ने अमेरिका के एफ़ ट्वेंटी टू रैप्टर तक को लॉक कर दिया था। ऐसे में रफाल फाइटर जेट के लिए J20 को पकड़ना कोई बड़ी बात नहीं होगी, क्योंकि J20 एक प्रॉपर स्टेल्थ फाइटर जेट नहीं है। और जो चाइना ये दावा कर रहा है कि हम अपने J20 फाइटर जेट की मदद से रफाल फाइटर जेट को मारकर गिरा सकते हैं तो आपको बता दें कि यदि चाइना के J20 की तरफ़ से रफाल फाइटर जेट को डिटेक्ट करने की कोशिश की जाएगी तो उससे पहले ही Rafale fighter jet J20 fighter jet को मिसाइल लॉक कर देगा। और आप सभी ये बात भी जानते हैं कि इस समय रफाल फाइटर जेट के अंदर दुनिया की सबसे घातक एयर टू एयर मिसाइल यानी कि मिटियोर मिसाइल लगी हुई है। तो ऐसे में चाइना के J20 फाइटर जेट के बचने के चांसेस बिल्कुल ना के बराबर हैं। साथ में एविएशन एक्सपर्ट्स का यह भी कहना है कि चाइना को इस बात को लेकर इस समय विचार करना चाहिए कि चाइना अपने J20 फाइटर जेट को रफाल फाइटर जेट से कैसे बचाएगा। और इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि भले ही चाइना ने अपने J20 फाइटर जेट को बनाने में अब तक बिलियंस ऑफ़ डॉलर खर्च कर दिए हों, लेकिन चाइना आज भी J20 को एक प्रॉपर स्टेल्थ फाइटर जेट नहीं बना पाया है। और 8 से 10 सालों में जो चाइना ने 250 की संख्या में J20 फाइटर जेट बनाकर तैयार किए हैं, अगर चाइना इन फाइटर जेट की जगह पर रशिया के सू 57 फाइटर जेट को ले लेता तो फिर भारत के सामने बड़ी दिक्कत खड़ी हो सकती थी।
और इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि इस समय भारत के सामने जो सबसे बड़ी दिक्कत यह होने वाली है, वो यह है कि भारत 36 रफाल फाइटर जेट की मदद से चाइना के 250 की संख्या में J20 फाइटर जेट का मुकाबला नहीं कर सकता है। ऐसे में भारत के लिए बेहतर यही होगा कि भारत को जल्द से जल्द अपनी वायुसेना में और अधिक रफाल फाइटर जेट की संख्या को बढ़ाना चाहिए। और जितनी भी ये बातें आपको बताई गई है, ये सारी की सारी बातें ही एविएशन एक्सपर्ट्स की तरफ से की गई हैं। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको एमआरएफ डील में रफाल फाइटर जेट को लेना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video.